Friend, welcome back my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ छत्तीसगढ़ gk का ऐसा क्वेश्चन का सेट जो आने वाले एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। तो अभी तक आपने फर्स्ट और सेकंड क्लास नहीं देखा है तो जाकर प्लेलिस्ट में देख लें। छत्तिसगढ़ सामान्य ज्ञान का ये थर्ड क्लास है। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो किस ज़िले को विभाजित कर बीजापुर जिला बनाया गया? तो इसका राइट आंसर है दंतेवाड़ा जिला। ठीक है, दंतेवाड़ा जिला को विभाजित करके बीजापुर जिला बनाया गया। ठीक है, बीजापुर जिले को जो है 1 मई 2007 को दंतेवाड़ा जिले से अलग करके बनाया गया था। बीजापुर जो है बस्तर जिले के अंतिम छोर में स्थित है। ठीक है, बीजापुर जिले के साथ महाराष्ट्र, तेलंगाना राष्ट्रीय राज्य की जो सीमा है लगी हुई है। ठीक है, कौन-कौन से? महाराष्ट्र, तेलंगाना। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छत्तीसगढ़ की सीमा को नहीं छूता है? तो कौन सा राज्य नहीं छूता है ऐसे पूछ रहा है। तो उड़ीसा, एमपी और जो है आंध्र प्रदेश ये छूता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ की सीमा को। तो कर्नाटका जो है ये छत्तीसगढ़ की सीमा को टच नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ के किस ज़िले में सबसे कम तहसीलें हैं? तो छत्तीसगढ़ के कौन से ज़िले में सबसे कम तहसीलें हैं? नारायणपुर ज़िले में। ठीक है, रायपुर कितने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? तो रायपुर जो है 226 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। छत्तीसगढ़ के किस ज़िले से कर्क रेखा गुजरती है? तो छत्तीसगढ़ के किस ज़िले से कर्क रेखा गुजरती है? तो छत्तीसगढ़ में जो है 3 जिले से कर्क रेखा गुजरती है, बलरामपुर, सूरजपुर और कोरिया। ठीक है, तो ये जो बाकी ऑप्शन है ये गलत है, सूरजपुर इज़ राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ राज्य का पहला भाग निम्न में से किसके एक समान दिखाई देता है? तो इसका राइट आंसर है समुद्री घोड़ा के समान दिखाई देता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ के किस जिले का नाम बदलकर कबीरधाम रखा गया? तो कबीरधाम जो रखा गया कवर्धा जिला का नाम जो है कबीरधाम रखा गया है। क्यों रखा गया है? कबीर साहेब के आगमन और उनके शिष्य धर्मदास के वंशजों की स्थापना के कारण जो है कबीर धाम रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं भौगोलिक दृष्टि से छत्तीसगढ़ को कितने भागों में बांटा गया है? तो भौगोलिक दृष्टि से जो है छत्तीसगढ़ को 3 भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से 3 भाग? उत्तरी पर्वत श्रृंखलाएं, छत्तीसगढ़ का मैदान और भारत, बस्तर का पठार। ठीक है, ये 3 भाग हैं। कौन-कौन से? उत्तरी पर्वत श्रृंखलाएं, छत्तीसगढ़ का मैदान, बस्तर का पठार। ठीक है, ये 3 भागों में बांटा गया है छत्तीसगढ़ को। नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ राज्य के निचले जिलों में मैकल पर्वत, मैकल पर्वत श्रेणी का भाग किसका नहीं है? तो किसका नहीं है? रायगढ़ का। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा भौगोलिक क्षेत्र क्या है? तो छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा भौगोलिक क्षेत्र क्या है? तो इसका राइट आंसर है मैदान और नदियाँ, नदियों की घाटियाँ, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सरगुजा जिले का मुख्यालय कहाँ है? तो सरगुजा जिले का जो मुख्यालय कहाँ है? अंबिकापुर में, ठीक है। फ्रेंड, वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कबीरधाम जिले का मुख्यालय कहाँ है? कबीरधाम जिले का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है कवर्धा, ठीक है। छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से कौन सा जिला मुख्यालय नहीं है? तो छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से कौन सा जिला मुख्यालय नहीं है? देखो, कांकेर है जिला मुख्यालय, जशपुर, बालोद जो है जिला मुख्यालय, लेकिन भ्रमण नहीं है, ठीक है, कोई भी जिला मुख्यालय नहीं है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ का दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है बिलासपुर, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं और इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ का मैदान की औसत ऊंचाई कितनी है? छत्तीसगढ़ के मैदान की औसत ऊंचाई ऊंचाई जो है 220 मीटर है, ठीक है। उम्मीद है आज का क्लास आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।